हेलो गाईज कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल हिमानशी कार में आज मैं आपके साथ बनाना मिल्क शेक बनानी की रेसिपी को शेयर करूँगी जिसके लिए सबसे पहले हमने एक मिक्सर ब्लेंडर ले लिया है और इसमें हमने एक कप ठंडा दूद एड़ किया है साथ ही हमने दो बनाना ले लिये हैं इनको भी अच्छे से चील के एड़ किया है उसके बाद हमने इसके फ्लेवर को और इनहांस करने के लिए कुछ ड्राइफ रूट्स एड़ किये हैं इसमें मैंने थोड़े से बदाम और काजू सोगी ले ली है साथ ही इसमें मैंने शुगर का यूज नहीं किया है गाइस इसकी जगा मैंने इसमें हनी शेहत का यूज किया है जो कि आपको मार्केट में असानी से अवेलिबल हो जाएगा और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगे कि आप भी शुगर का यूज़ ना करके हनी का यूज़ करें और इसमें मैंने एक स्पेशल चीज एड़ की है जिसे मुझे इसका चॉकलेट फ्लेवर बनाना था इसको तो मेरे पास एक टैरी मिल्क चॉकलेट पड़ी हुई थी इसको मैंने इसमें एड़ किया है अब हम इसे शेट कर देंगे वे में ढहर हैं पड़ क्रिका था बना ना था ना करें तो देखिए गाइस यह हमने चॉकलेट फ्लेवर वाला बनाना मिल्क शेक बना के तयार कर लिया है अब हम इसे सर्व करेंगे तो आप इसे किसी भी ग्लास या फिर शेक जार में पोर कर लें और इसे इंजॉय करें मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और मज़े सजेस करें कि मैं अगली वीडियो किस रेसिपी की बनाऊं थैंक्स फॉर वाचिंग